हवा से बातें करते हुए रोडों से गुजरना किसे पसंद नहीं है। एक अच्छा हाईवे, अच्छी स्पीड और वहाँ से गुजरती गाड़ियाँ सबको पसंद आती हैं। बट क्या उस स्पीड के लिए आपके हाईवेज और रोड्स तैयार हैं? तो अब भारत सरकार तैयारी कर रही है कि 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गाड़ियां चल पाए, इसके लिए एक लंबा निवेश सड़कों पर किया जा रहा है। 20 लाख करोड़ तक का investment किया जा रहा है भारत में रोड्स के ऊपर। क्यों? क्योंकि वहां पर गाड़ियों की रफ्तार बढ़ाई जा सके। क्या है ये मामला, जानते हैं इस वीडियो में। Welcome to GyanKosh. तो पहली चीज, आप हाईवेज पे जरूर गए होंगे। हाईवेज पे बहुत तेजी से गाड़ियां चलती हैं, लेकिन भारत में हाईवेज पर भी एक स्पीड लिमिट होती है, 90, 100 या फिर 70 मैक्सिमम। इससे ऊपर जाना अलाउड नहीं होता। एक्सप्रेस वे पर इससे ज़्यादा स्पीड अलाउड होती है, पर हाईवेज पे अमूमन यही स्पीड मैक्सिमम होती है। लेकिन अगर आप भारत से इतर कहीं और जाते हैं, जैसे यूके या यूरोपियन रोड्स पे जाएंगे या अमेरिका जाएंगे, तो वहाँ लोएस्ट स्पीड लिमिट भी होती है। किसी हाईवे पर आपको एटलीस्ट 80 किलोमीटर पर आवर तो चलना ही होता है। आप इतनी बड़ी और इतनी तेज़ गाड़ियों को देखकर ये सोचेंगे इतनी तेज़ कैसे चलते हैं वहाँ के हाईवेज पे, एक्सीडेंट नहीं होते क्या? तो नहीं होते, क्योंकि वहाँ पर रूट्स इस लेवल के बनाए जाते हैं, कंस्ट्रक्ट किए जाते हैं, लेन्स होती हैं, लेन चेंजिंग का रूल होता है और गाड़ियों के लिए अच्छे खासे क्वालिटी के सिस्टम्स ऑपरेट करते हैं। और भारत सरकार अब प्रयास कर रही है कि भारत में भी ऐसा सिस्टम ऑपरेट करे और हाईवेज पे स्पीड बढ़े। आखिर क्यों? क्योंकि जब हाईवे पे स्पीड बढ़ेगी गाड़ियों की तो सिर्फ आपकी कार या बाइक नहीं बल्कि आपके ट्रांसपोर्टेशन का रूट भी तेज़ी के साथ पूरा होगा, ट्रक्स तेज़ चल पाएंगे और उससे इकोनॉमी को फ़ायदा होता है। गाड़ियाँ में मेंटेनेंस कम करनी पड़ती है, उन पर खर्च कम आता है, तो जो एक ट्रांसपोर्टेशन कंपनी है उसको खर्च कम आएगा, तो वहाँ पे ऑलरेडी ट्रांसपोर्टेशन का नाम नीचे जाता है। इससे हर एक वर्ग को फ़ायदा मिलता है, क्योंकि ट्रांसपोर्टेशन रोड के माध्यम से एक बड़े वर्ग का पार्ट है, इकोनॉमी का एक बड़ा हिस्सा रोड के थ्रू मूव करता है। वहाँ एफिशिएंसी बढ़ने से गाड़ियों की माइलेज बढ़ती है, स्पीड बढ़ने से टाइम घटता है और ओवरऑल देश की अर्थव्यवस्था को, लोगों को व्यक्तिगत स्तर पर भी फ़ायदा होता है। और इसीलिए सरकार अब प्लान कर रही है कि हाईवेज़ को और डेवलप किया जाए और उनकी एवरेज स्पीड बढ़ाई जाए। पिछले तीन सालों में लगातार नेशनल हाईवे के कंस्ट्रक्शन में एक बहुत बूम देखी गई है। चौंतीस हज़ार किलोमीटर लेंथ के National Highways बनाए गए हैं और ओवरऑल आगे की ओर 20 लाख करोड़ investment की बात की जा रही है National Highways को डेवलप करने के लिए, जिससे कि आपकी travel स्पीड 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार तक बढ़ जाएगी। अब आपको जो डिस्टेंस, मान लीजिए आपका घर जहाँ पर रहते हैं वहाँ से 600 किलोमीटर है, अगर रोड की हालत ख़राब है तो आप वहाँ 30 की स्पीड से जाएंगे तो आपको कितनी देर लगेंगी? तो आपको वहाँ पहुँचने में 20 घंटे लग जाएंगे, है ना। और यहीं अगर आप अच्छी खासी स्पीड में गाड़ी चला पाएँ और वो रोड हाईवे हो और जहाँ स्पीड मेंटेन करना आसान हो, तो आप आराम से अपनी गाड़ी 90 में लेके जा सकते हैं। और 90 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आप अगर इसी रोड पर चल पाएंगे तो कितनी जल्दी पहुंचेंगे आप? एटलीस्ट 6 से 7 घंटे में तो आराम से पहुंच जाएंगे।
और यही है पूरी कहानी। सात से आठ घंटे में वो डिस्टेंस कवर करेंगे आप, अगर वो नॉर्मली बीस घंटे में travel करते हैं, अगर रोड अच्छा हो तो। तो इसीलिए एक बड़े लेन वाला हाईवे, बेहतर क्वालिटी के रोड, अच्छी सर्विसेज और ढंग के ट्रैफिक के नियम और जागरूक लोग किसी भी ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम को बदलने की क्षमता रखते हैं। लेकिन इसमें पहली चीज़ है ट्रैफिक के नियम और अच्छी सड़कें। हाईवेज अगर अच्छी होंगी तो transportation of trucks, goods and people will all increase और एफिशिएंट हो जाएंगी। वही कोशिश लगातार गवर्नमेंट कर रही है। और 2025 का अटेम्प्ट आप लेना चाहते हैं तो सबसे बड़ी दिक्कत आपके लिए आएगी कंटिन्यूटी, मोटिवेशन, शेड्यूलिंग। एक हफ्ता पढ़ लिया, दो हफ्ते नहीं पढ़े, फिर एक महीने पढ़ लिया, दो महीने रिदम टूट गया, क्योंकि वहाँ टारगेट्स नहीं होते। क्या पढ़ रहे हैं, क्या रेलेवेंट है भी या नहीं, एग्जाम में वैसे क्वेश्चंस आते हैं या नहीं, आपको सिलेबस को कवर करना भी चाहिए या उसको कम प्रायोरिटी देनी चाहिए। ये बहुत रेलेवेंट होता है क्योंकि सिलेबस बहुत बड़ा होता है। ये चीज़ें सीखने के लिए, ये चीज़ें जानने के लिए बहुत ज़रूरी है कि अच्छी गाइडेंस, अच्छी क्लासेस, टीचिंग एनवायरनमेंट मिले आपको, जो आपको प्रोवाइड की जा रही है PW OnlyIAS के द्वारा। नॉर्मली स्टूडेंट्स के साथ दिक्कत ये होती है कि सेल्फ असेसमेंट पर फोकस करते हैं, जो एक अच्छी बात है, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, अपने फाउंडेशन स्ट्रांग होने चाहिए। अगर वो स्ट्रांग नहीं है तो फिर आप ज़्यादा डेवलप नहीं कर पाएंगे अपनी प्रिपरेशन में। इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है अच्छी फाउंडेशन बिल्ड करना। और दिक्कत स्टूडेंट्स को आती है कि वो क्लासेस लेने बाहर नहीं जा सकते, ऑनलाइन क्लासेस की क्वालिटी में गिरावट आ जाती है। PW OnlyIAS ये जानता है और इसलिए एक ऐसा कोर्स लेके आया है जहां हमने क्वालिटी के साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया है। बिल्कुल ऑफलाइन क्वालिटी जैसी ही क्लासेस आपको मिलेंगी ऑनलाइन भी, जहां आप क्लासेस अटेंड कर सकते हैं, क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, पर इसके साथ आपको फ्लेक्सिबिलिटी मिलती है कि जब भी आपके पास टाइम मिले आप वो रिकॉर्डिंग्स देख पाएँ। और सबसे बड़ा सवाल होता है प्राइस का, क्योंकि महंगे कोर्सेज बहुत अनअफोर्डेबल होते हैं। यहाँ हमने ये सब देते हुए भी अफोर्डेबिलिटी का पूरा ख्याल रखा है और अभी तक ये कोर्स आपको केवल दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में उपलब्ध है, जिसकी तैयारी कर कर अपने फाउंडेशन को आप स्ट्रांगली बिल्ड कर सकते हैं, इस एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं, अपने आप को पूरी तरह तैयार कर सकते हैं। ये बैच असल में इंग्लिश और हिंदी दोनों में उपलब्ध है, टाइटन और संकल्प के नाम से। आप दोनों में से किसी को ज्वाइन कर सकते हैं। प्राइस केवल दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे है, जहाँ आपको हर सब्जेक्ट पढ़ाया जाएगा, environment, ecology, polity, history, environment, science and tech, C SAT, complexities समझाई जाएंगी, बेसिक फाउंडेशन को बिल्ड किया जाएगा। इस कोर्स के बारे में डिटेल आपको यहाँ डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होगा, वहाँ से मिल जाएगा, या कमेंट सेक्शन में भी एक लिंक होगा जहाँ आप क्लिक करके इस कोर्स के बारे में और डिटेल से जान सकते हैं, इसमें एनरोल कर सकते हैं। तो अगर आप गंभीर हैं इस एग्जाम को लेकर तो ज़रूर ज्वाइन करिए ये कोर्स। भारत हाईवेज़ के मामले में दुनिया का सबसे दूसरा सबसे बड़ा देश बन चुका है अमेरिका के बाद। और प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने भी कहा है कि ऑलमोस्ट 240 बिलियन डॉलर का investment इंडिया करने वाला है अपने हाईवेज़ पे, ताकि हाईवे की स्पीड डबल हो सके, 90 किलोमीटर प्रति घंटा पूरे देश भर में जा पाए। अगर ऐसा होता है तो इसके लिए भारत की रोड को बहुत लेवल पे investment चाहिए होगी और इससे भारत की लॉजिस्टिक का कॉस्ट 9 से 10% जीडीपी के टर्म से डाउन हो जाएगा और इससे भारत के स्पीड कॉरिडोर्स को बढ़ोतरी मिलेगी, भारत में चीज़ें तेज़ी से मूव कर पाएंगी, इंफ्रास्ट्रक्चर को पुश मिलेगी। जब हम ये स्पीड देखते हैं तो हम सोचते हैं केवल बाइक्स और कार्स, नहीं, असल में ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बहुत ज़्यादा कम हो जाएगा और ट्रांसपोर्टेशन बहुत ज़्यादा एफिशिएंट हो जाएगी। इमेजिन करिए अगर आप 80, 90 या 100 की रफ्तार पर हज़ार किलोमीटर तक तक जा पाएँ तो 10 घंटे के अंदर आप वो सफ़र पूरा कर सकते हैं। हालांकि आपको रुकना होगा, खाना खाना होगा, तो वो सफ़र प्रैक्टिकली 15 घंटे में पूरा हो पाएगा। जो सफ़र आज अगर हज़ार घंटे हज़ार किलोमीटर आपको travel करना है इंडिया के हाईवेज़ पर, तो आपको वो डिस्टेंस कवर करने में कम से कम दो दिन का समय लगता है। एटलीस्ट आपको 28 से 30 घंटे लगते ही लगते हैं। और वो डिस्टेंस अगर आप 90 स्पीड 100 की स्पीड पर मेंटेन कर पाए अच्छे हाईवे पे, तो वो केवल एक दिन के अंदर आप कवर कर पाएंगे, यानी 15-16 घंटे के अंदर आराम से व्यक्ति पहुंच पाएगा अपने गंतव्य तक। और स्पेसिफिकली ट्रांसपोर्टेशन को बहुत बड़ा पुश मिलेगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट में कमी होगी और इससे देश की अर्थव्यवस्था को फ़ायदा होगा, ट्रांसपोर्टर्स को फ़ायदा होगा, कंपनीज़ को फ़ायदा होगा, जो सब्जियां सड़ जाती हैं वो जल्दी जगहों पर पहुंच पाएंगी। तो एक बहुत बड़ा कदम है। ऑलरेडी अमेरिका के बाद दूसरा सबसे बड़ा हाईवे का नेटवर्क इंडिया डेवलप कर चुका है और ये एक बहुत खुशी की खबर है। पर अभी भी भारतीय सड़कों के मेंटेनेंस की और रिक्वायरमेंट है। भारत को सरकार को ध्यान देना पड़ेगा कि रोड का मेंटेनेंस और बढ़ाया जाए, क्योंकि हालांकि हम 19.5 लाख crore national highway development programme launch कर रहे हैं, लेकिन अभी हमें और हाई हाई स्पीड कॉरिडोर को डेवलप करना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको बताया, बाहर तो आप हंड्रेड kmph नहीं, hundred M P H miles per hour की स्पीड से जा सकते हैं। तो भारत में भी ऐसे हाई स्पीड कॉरिडोर और डेवलप करने की ज़रूरत है जहां 100 से लेकर 150 किलोमीटर पर आवर की रफ्तार मेंटेन की जा सके। और इसके लिए हाई स्पीड कॉरिडोर्स भी डेवलप किए जा रहे हैं जहां पर कम स्पीड में चलने वाली गाड़ियां अलाउड ही नहीं होंगी। और ये पुश करने के बाद भारत अपने आप को जो एक फाइव ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी की तरह देखना चाहता है, उसका एक महत्वपूर्ण कदम है ये। सड़कें केवल सड़कें नहीं होती, वो किसी भी देश की इकॉनमी को अनलॉक करने का एक बहुत बढ़िया ज़रिया होती है, जिसके साथ वहाँ बहुत सारा ट्रेड और कई तरह की एक्सटर्नैलिटीज़ बढ़ती हैं, जिससे और व्यापार बढ़ता है, चीज़ें सुगम हो जाती हैं। इसलिए जैसे आप देखें बिहार जैसे राज्य में जहाँ पर बहुत ज़्यादा अंडर डेवलपमेंट थी, सबसे पहले रोड पे ऊपर फोकस किया गया। मध्य प्रदेश जहाँ बहुत ज़्यादा करिश्माई डेवलपमेंट पिछले कुछ दशकों में देखी गई, अगर आप कंपेयर करें नाइनटीन एटीज़ और नाइन्टीज़ को 2010 के आसपास, तो अच्छी डेवलपमेंट मध्य प्रदेश ने देखी। और गुजरात को अगर आप देख लें, जो एक मैन्युफैक्चरिंग हब बन गया, इनमें सबसे पहले इंफ्रास्ट्रक्चर पर पुश किया गया। Roads are the first thing जो कनेक्ट करते हैं, इसलिए रोड्स अच्छे होना पूरे देश के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। उसी पर पुश अब गवर्नमेंट कर रही है। और लगातार आप देखें तो highway corridors, high speed corridor, feeder, strategic international roads और National Highways के आसपास जो सड़कें हैं उनमें जो कंजेशन होता है उसको कम करने की कोशिश लगातार की जा रही है, जिसके लिए लगातार investment की बात की जा रही है और किलोमीटर्स को एक्सपेंड किया जा रहा है। तो जब नंबर्स देख रहे हैं 49,000 किलोमीटर्स की इंक्रीमेंट इसमें आप देख रहे हो बढ़ने वाली है, जो भारत के सभी हाईवेज़ को डेवलप करके नए लेवल तक लेके चला पाए चला जाएगा। क्या आपको लगता है ये सपना जल्द सच हो पाएगा और आप 100 की स्पीड पे क्रूज कर पाएंगे अपनी सड़कों पर? क्या लगता है आपको? और क्या ये सपना सच होगा अगले 10 सालों में? क्या भारत फाइव ट्रिलियन इकॉनमी बन पाएगा? जानते हैं समय के साथ क्या होता है। इस वीडियो के लिए इतना ही। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Keep on watching GyanKosh and have a nice day.